Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं वेज पुलाव। जैसे कि आप देख ही रहे हैं, बहुत ही खिला खिला ये वेज पुलाव बनकर तैयार हुआ है और कलर देखिए कितना ज़बरदस्त कलर आया है, मल्टी कलर इसमें प्याज भी है, मटर भी है, गाजर भी है, आलू भी है, गोभी भी है, सभी सब्जियां मैंने इसमें डालकर इस पुलाव को बनाया है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए देख लेते हैं इस पुलाव को हम किस तरह से बनाने वाले हैं और कौन सा ऐसा खास मसाला इसमें ऐड हो रहा है जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ने वाला है। तो बनाना भी बहुत आसान है, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और खाने में लाजवाब। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ वेजेस ली हैं जिसमें मैंने आपको अभी बताया ही है कि मैंने इसमें गोभी, आलू, मटर, गाजर ये सब सब्जियां ली हैं। चावल से ज़्यादा मैं सब्जियों का इस्तेमाल कर रही हूँ, मतलब कि क्वांटिटी का। तो मैंने ये सब्जियाँ ली हैं और चावल मैं ले रही हूँ एक गिलास। एक गिलास चावल है, कोई भी चावल आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं बासमती का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसे हमें भिगो कर नहीं रखना है, सिर्फ इसे तीन चार बार पानी से अच्छी तरह से साफ़ करके इस्तेमाल करेंगे। तो मैं इसे अच्छी तरह से धोकर रख लेती हूँ और स्टार्ट करते हैं गैस की फ्लेम और रख देते हैं उसके ऊपर कढ़ाई। तो ये देखिए कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है गर्म होने के लिए। और ये देखिए मैंने ली है हींग चुटकी भर और साथ में कुछ खड़े मसाले लिए हैं। खड़े मसालों में मैंने जावित्री, जीरा, लौंग, काली मिर्च और हरी इलायची का इस्तेमाल किया है। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है जब ये अच्छी तरह से ऑयल में फ्राई हो जाते हैं। तो इसी से जो स्वाद है ना कई गुना बढ़ जाता है जो भी हम बनाते हैं। तो अच्छी तरह से ये देखिए मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब मैं डाल देती हूँ इसमें कटे हुए प्याज। तो दो प्याज मैंने लिए हैं जिसे मैंने लंबाई में कट कर लिया है, तो डाल देते हैं। साथ में ही मैं डाल रही हूँ इसमें दो हरी मिर्च कटी हुई। आप साबुत हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। तो मैं कटी हुई हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे भून लेते हैं एक से दो मिनट अच्छी तरह से, ताकि इसका जो कच्चा फ्लेवर है ख़त्म हो जाए। हमें कलर नहीं चेंज करना है प्याज का, सिर्फ हल्का पिंक कलर करेंगे इसका। तो ये देखिए हल्के पिंक कलर में आ चुका है प्याज। और अब हम डाल देते हैं इसमें एक चम्मच के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप फ्रेश जिंजर गार्लिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कट करके। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जिंजर गार्लिक को भी अच्छी तरह से इसमें भून लेते हैं जब तक उसका भी कच्चा फ्लेवर ख़त्म ना हो जाए।
बहुत ही टेस्टी हमारा ये पुलाव बनकर तैयार होगा फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये डाल देते हैं टमाटर भी, ये मैंने दो टमाटर लिए हैं, इन्हें भी मैंने कट करके इस्तेमाल कर लिया है। और अच्छी तरह से अब मसाले को हमें भूनना है। तो भूनने से पहले हम ऐड करेंगे इसमें कुछ मसाले। तो देख लेते हैं कौन-कौन से मसाले हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये मैं ले रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच के करीब मैं ले रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच के करीब ले रही हूँ धनिया पाउडर, और स्पेशल ख़ास मसाला जिस जो हमारे इस पुलाव को बहुत ही बढ़िया टेस्ट देने वाला है वो है मैगी मसाला। तो मैगी मसाला आप ज़रूर इसमें ऐड कीजिए, आप खुद ब खुद कहेंगे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है इससे। तो मैंने डाल दिया इसमें मैगी मसाला। अगर आप थोड़ा और ज़्यादा टेस्ट बढ़ाना चाहते हैं तो आप दो पैकेट इसमें मैगी मसाला का ऐड कर सकते हैं। तो मैंने एक ही डाला है। तो अच्छी तरह से अब इसे मिक्स करके तीन से चार मिनट इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम मसाले को पकने देंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से पक चुका है, देख ही रहे हैं आप। बस इससे ज़्यादा हमें इसे और नहीं पकाना। अब हम डाल देंगे इसमें कटी हुई सभी सब्जियां और मिक्स कर देते हैं मसाले में इन सब्जियों को। आपने इस तरह से पहले कभी नहीं खाया होगा पुलाव, आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको खुद अपने आप पता लग जाएगा कि ये खाने में वाकई बहुत टेस्टी बनता है। तो सभी सब्जियां मिक्स करके इसे भी अब कम से कम से कम चार से पाँच मिनट हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कवर करके पकने देंगे, जब तक हमारी सब्जियां हाफ कुक ना हो जाएं। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्जियां हमारी अच्छी तरह से हाफ कुक हो चुकी हैं। बस इससे ज़्यादा हमें इसे और कवर करके नहीं पकाना है। अब हम चावल के साथ ही इसे पकाएंगे। तो पहले अच्छी तरह से मसालों को मिक्स कर देते हैं, क्योंकि मसाले नीचे बैठ जाते हैं, तो मसाले मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है। तो अब हम इसमें डालेंगे चावल, धुले हुए चावल। तो चावल को भी हाई फ्लेम पर हमें दो मिनट के लिए सब्जियों के साथ भुनना है। पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर ही इसे चलाते हुए हमें भुनना है, क्योंकि देखिए हमने भिगो कर तो चावल रखे नहीं है, जिससे हमें डर होगा कि हमारे चावल टूट जाएंगे। तो चावल को वैसे तो हमें हल्के हल्के हाथ से ही भुनेंगे, क्योंकि सब्जियां हमारी हाफ कुक हुई हुई हैं ना, तो इसलिए हमें इन्हें हल्के हाथ से ही चलाते हुए भुनना है दो मिनट। तो दो मिनट पूरे हो चुके हैं, चावल हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं।
और अब हम डालेंगे इसमें पानी, क्योंकि हमने एक गिलास लिया है चावल और हम इसमें डालेंगे पौने दो गिलास पानी, क्योंकि सब्जियों ने भी थोड़ा सा पानी इसमें रिलीज़ किया है तो हमें पौने दो गिलास पानी इसमें ऐड करना है। अब हम इसमें बॉयल आने देते हैं और कवर करके इसके, इसे रख देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही अच्छी तरह से पकने के लिए। तो देखिए बॉयल आ गया है, अब कवर कर देते हैं। और देखिए चावल हमारे बहुत अच्छी तरह से बन चुके हैं, आप देख ही रहे हैं, देखिए कितना खिला खिला चावल हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।